नमस्कार मेरे किसान भाइयों, किसान साथियों, ज़मीन के माध्यम से तो हम खाद अपने पौधे गन्ना हो या पेडी गन्ना हो उनको देते ही हैं। अगर हम स्प्रे के माध्यम से एनपीके हो या फिर माइक्रोन्यूट्रिएंट्स हो या ह्यूमिक एसिड हो, थोड़ी थोड़ी मात्रा समय समय पे अगर हम स्प्रे के माध्यम से भी अपने पौधे गन्ने में या पेडी गन्ने में देते रहें तो किसान साथियों, जो हमारा पौधा है उसका सर्वांगीण विकास होगा। गन्ने के जो पत्तियाँ हैं वो चौड़ी होंगी, गन्ने में चमक जल्दी बनेगी, क्योंकि पत्तियों के माध्यम से सबसे ज़्यादा भोजन जो हमारे पौधे हैं वो बनाते हैं। फोटोसिंथेसिस का जो कार्य है वो बढ़ जाता है। किसान भाइयों, आज मैं आपको बताऊँगा एक ऐसे हार्मोन के बारे में, अगर आप उसका सही तरीके से और सही समय पे इस्तेमाल करते हैं तो किसान भाइयों, हर स्प्रे में आपका जो गन्ना पौधा है या पेडी भी हो, दो फुट बढ़ेगा केवल और केवल पंद्रह दिन के अंदर। जैसे ही आप स्प्रे करेंगे, पंद्रह दिन के अंदर ही आपको दो फुट की बढ़वार मिलेगी। किसान भाइयों, सब गन्ना किसान जानते हैं कि जो एवरेज हाइट है गन्ने की, वो ज़्यादा से ज़्यादा 12-13 फुट जाती है। अगर आप उसमें सभी तरह की खादें, सारा सारा न्यूट्रिशन अपने पौधों को देते हैं, अपने गन्ने को देते हैं, अपनी पेडी को देते हैं, तब भी केवल और केवल 12 फुट से 13 फुट ही गन्ना हो पाता है, इससे ज़्यादा हाइट नहीं होती। अगर हम अपने गन्ने की हाइट तीन स्प्रे में दो दो फुट बढ़ा दे, सिर्फ़ तीन स्प्रे में दो दो फुट बढ़ा दे किसान भाइयों, तो जो हमारी नॉर्मल है, अगर मैं नौ फुट भी लगा लूँ या आठ फुट भी, एक आम गन्ना जो हमारा होता है उसमें छह फुट अगर हम उसकी हाइट बढ़ा दे, पाँच फुट भी बढ़ा देते हैं, तो एक आम गन्ना जो हमारा निकलना है वो कम से कम तेरह फुट पे पहुँच जाएगा और किसान भाइयों उसमें बहुत जबरदस्त उत्पादन मिलेगा। अब मैं जो हार्मोन आपको बताऊँगा, एक तो उसका समय ध्यान रखना, जो मैं बताऊँगा उसी समय पे स्प्रे करनी, क्योंकि समय बहुत इंपॉर्टेंट है, और उसके साथ क्या मिलाना, क्योंकि किसान भाइयों जब हम इस हार्मोन्स का, इस हार्मोन का स्प्रे करते हैं तो हमारा जो गन्ना है वो बहुत तेजी से ग्रो करना स्टार्ट कर देता है। और जब हमारा गन्ना तेजी से ग्रो स्टार्ट करना शुरू करेगा तो किसान भाइयों उसे न्यूट्रिशन की भी जरूरत पड़ेगी। हम किसी चीज को बहुत स्ट्रेस करते हैं तो वो पतली हो जाएगी, इसीलिए किसान भाइयों उसको पोषण की भी बहुत तेजी से आवश्यकता पड़ती है। तो किसान भाइयों आज मैं बात कर रहा हूँ Gibberellic Acid के बारे में। किसान भाइयों इसके नाम में एसिड लग रहा तो आप ये मत समझना कि ये कोई ज्यादा खतरनाक चीज है या आपके पौधे गन्ने को, पेड़ी गन्ने को जला देगी, नहीं। किसान भाइयों ये एक हार्मोन है जो हमारे पौधे में पहले से ही उपलब्ध होता है, लेकिन बहुत कम मात्रा में। अगर हम इसका छिड़काव ऊपर से कर देते हैं तो हमारा गन्ना बहुत तेजी से ग्रो करना शुरू कर देगा, चाहे वो कोई भी फसल हो, वो बहुत तेजी से ग्रो करना स्टार्ट कर देगी। तो किसान भाइयों Gibberellic Acid का प्रयोग आपको कितनी मात्रा में करना, सबसे पहले मैं आपको यही बताता हूं। पाँच बीघे खेत में, एक एकड़ खेत में आपको केवल पाँच ग्राम Gibberellic Acid इस्तेमाल करना।
किसान भाइयों, आप दुकान पे जाके Gibberellic Acid मांगेंगे तो आपको पाँच ग्राम की एक डब्बी मिलेगी, साढ़े तीन सौ रुपये के आसपास आती है, दस बीस रुपये ऊपर नीचे हो सकती है। उसको घोलने के लिए आपको उसी में ही, उस डब्बी में ही एक अन्य पाउडर मिलेगा, उसी में ही वो घोलेगा, पानी में आप उसको नहीं घोल सकते। और किसान भाइयों, इसको आपको शाम को स्प्रे करना, दोपहरी में या धूप में स्प्रे नहीं करना। अब किसान साथियों, जब आप Gibberellic Acid का स्प्रे करें, पहला स्प्रे करें, वो टाइम कौन सा है? जब आपका गन्ने बुआई को कम से कम सत्तर दिन हो जाए, सत्तर दिन पे आपको पहली स्प्रे लगानी, दूसरी स्प्रे 140 से 50 दिन पे लगानी और तीसरी स्प्रे ढाई सौ दिन पे लगानी आपको किसान भाइयों। तीन स्प्रे लगानी, तीन स्प्रे में आपका गन्ना पाँच से छह फुट हाइट बढ़ जाएगी आपके गन्ने की। जो सात आठ फुट लंबा ही गन्ना होना है वो किसान भाइयों आपका गन्ना जाएगा कम से कम भी बारह तेरह चौदह फुट तक। तो किसान भाइयों, अब इसके साथ सावधानी और क्या रखनी है और इसके साथ आपको और क्या मिलाना। हालाँकि किसान भाइयों, अगर आपका गन्ना बहुत अच्छी वैल्यू में है, आपके गन्ने की जो तना है वो बहुत मोटा है, अच्छा है, तो आप चाहें तो केवल और केवल इसके साथ एनपीके मिला सकते हैं, उन्नीस उन्नीस उन्नीस, पाँच बीघे में एक थैली, एक किलो। लेकिन क्योंकि किसान भाइयों ये बहुत तेजी से गन्ने को ग्रो करता है, तो आपको इसके साथ कोई माइक्रोन्यूट्रिएंट जरूर लेना। और किसान भाइयों, क्वांटिस के बहुत अच्छे रिजल्ट हैं। आप कई कंपनियों के आते हैं, किसी भी कंपनी का माइक्रोन्यूट्रिएंट ले सकते हैं। 250 एम एल, 250 ग्राम, आप 5 ग्राम Gibberellic Acid के साथ एक एनपीके लीजिए, एक माइक्रोन्यूट्रिएंट लीजिए और आप स्प्रे कर दीजिए। क्योंकि ये बहुत तेजी से आपकी फसल को बढ़ाएगा तो उसमें किसी भी पोषक तत्व की डेफिशिएंसी नहीं आएगी अगर आप उसके साथ ये चीजें मिला लेंगे। अकेले इसकी स्प्रे करना चाहें अकेले भी कर सकते हैं, बहुत अच्छा रिजल्ट है, लेकिन बहुत तेजी से गन्ने को ये बढ़ाता है। तो किसान भाइयों, थोड़ा सा न्यूट्रिशन हमें देखना पड़ता है। आप इसके साथ कोई भी माइक्रोन्यूट्रिएंट जरूर लगाइए और एनपीके उन्नीस उन्नीस जरूर लगाइए। तीनों इसके तत्व, तीनों उन्नीस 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 में तीनों तत्व हो जाते हैं तो हमें बहुत अच्छा इसका रिजल्ट मिलता है। किसान भाइयों, तीन से ज्यादा बार इसका स्प्रे मत करना। अगर आप समझ रहे हो कि मैं इसका स्प्रे हर पंद्रहवें दिन कर दूं और मेरा गन्ना बीस फुट पच्चीस फुट का हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। किसान भाइयों, आपको सत्तर सत्तर दिन के गैप पे तीन स्प्रे करनी है। पहली स्प्रे सत्तर दिन, दूसरी स्प्रे 140 से 50 दिन और तीसरी, तीसरी स्प्रे 225 से 250 दिन के बीच में आपको स्प्रे करनी है किसान भाइयों, और आपको बहुत जबरदस्त रिजल्ट इसके मिलेंगे। किसान भाइयों, पाउडर फॉर्म में तो मैंने आपको बता दिया, अगर आप चाहें तो 24 कैरेट के नाम से एक बहुत फेमस प्रोडक्ट आता है एचपीएम का, उसके अंदर भी Gibberellic acid है। और किसान भाइयों, ये घुला घुलाया आता है, आपको घोलने की भी आवश्यकता नहीं है। पाउडर को आपको घर पे लाके घोलना पड़ेगा, तभी आप उसको स्प्रे कर पाएँगे। किसान साथियों, इसके भी बहुत सुंदर, बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट है। अगर आप चाहें तो एचपीएम कंपनी का 24 कैरेट भी ला सकते हैं, या आप पाउडर फॉर्म में 5 ग्राम Gibberellic Acid खरीद के अलग से स्प्रे कर सकते हैं। किसान भाइयों, दोनों के ही, ये नहीं कहूँगा मैं कि भाई पाउडर के ज़्यादा रिजल्ट है 24 कैरेट के कम है, दोनों के ही मैंने दोनों का इस्तेमाल करके देखा है। किसान भाइयों का बहुत ज़बरदस्त इसके इस पे रिस्पॉन्स है कि बहुत सुंदर इसके रिजल्ट आते हैं। आप चाहे तो दोनों में से किसी का भी प्रयोग कर सकते हैं किसान भाइयों।